हे एवरीवन, मैं हूँ शुभी और आप देख रहे हैं Glam Up. क्या आपको पता है Rahil Azam, जिन्हें उनके करियर में Hatim के रोल ने सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी दिलाई थी, उस शो की शूटिंग के दौरान वो डेढ़ साल डिप्रेशन में थे और राहिल ने अपनी लाइफ में काफी गलतियां की जिसे वो आगे कभी रिपीट नहीं करना चाहते। क्या थी वो गलतियां और कैसे उन्होंने डिप्रेशन ओवरकम किया, कौन है उनकी लाइफ पार्टनर, क्यों उनकी एक्स गर्लफ्रेंड का कहना है कि राहिल ने उन्हें धोखा दिया, कितना सच है इस बात में और कितना झूठ, और राहिल ने कैसे तय किया एक्टर बनने तक का सफर। राहिल की लाइफ से जुड़ी ऐसी ही जानी अनजानी बातें जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। मेरी आईडी है हेलो शुभी। Rahil Azam का जन्म 25 सितंबर 1981 को बैंगलोर कर्नाटका में हुआ था और उनकी फैमिली में उनके पेरेंट्स के अलावा उनकी एक बड़ी बहन भी है। राहिल की परवरिश से लेकर उनकी पूरी पढ़ाई बैंगलोर से ही हुई। बैंगलोर के क्लेरेंस हाई स्कूल से स्कूलिंग करने के बाद उन्होंने बैंगलोर के ही बीएमएस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कंप्लीट की और उसके बाद कुछ टाइम बैंगलोर की एक IT company में जॉब भी की। पर उनका सपना हमेशा से एक एक्टर बनने का था, इसलिए 1999 में वो side by side modelling field में भी करियर बनाने मुंबई शिफ्ट हो गए। उसी दौरान उन्होंने तीन महीने एक्टिंग क्लासेस भी ज्वाइन कर ली, जिसके बाद उन्हें काफी टीवी एड्स और म्यूजिक वीडियोस का पार्ट बनने का मौका मिल सका। वो एक्टिंग ऑफर की तलाश में ही थे कि तभी उन्हें साल 2001 में एक चांद का टुकड़ा शो में आकाश कपूर के रोल से डेब्यू करने का मौका मिला, जिस शो की स्टोरी एक छोटे शहर की एक लड़की पर बेस्ड थी जो अपने लवर के लिए सिटी में शिफ्ट होती है पर वो उसे छोड़ देता है। अपने डेब्यू शो के बाद वो हॉरर शो कोई है के काफी एपिसोडिक रोल्स में भी नजर आए और उसके बाद एक और हॉरर शो अचानक सैंतीस साल बाद में भी देखे गए। इन शोज के बाद उन्हें Bhabhi शो में राकेश नाम का किरदार निभाने का मौका मिला, पर ये रोल्स Rahil Azam को रिकॉग्निशन नहीं दिला सके। बट 2003 में स्टार प्लस के शो Hatim ने उनकी किस्मत ही बदल दी और उन्हें रातों रात स्टार बना दिया और बच्चों के बीच तो वो बहुत पॉपुलर हो गए थे। इस शो की शूटिंग डेढ़ साल तक बड़ौदा में चली और राहिल को शूटिंग के लिए वहीं रहना पड़ता था। शूटिंग सेट से घर और फिर से अगले दिन शूटिंग, डेढ़ साल तक डेली ये सब ही चलता रहा। इसके बाहर तो जैसे कोई उनकी लाइफ थी ही नहीं और इसी वजह से राहिल डिप्रेशन में चले गए। राहिल बताते हैं कि Hatim शो में उनका एक्सपीरियंस बहुत ही अलग था, लेकिन उन्होंने कभी उस फेम को एंजॉय नहीं किया। दरअसल वो बड़ौदा में थे, इसलिए उन्हें पता ही नहीं लगा कि मुंबई में इस शो ने क्या हाइप क्रिएट कर रखा है और वो बड़ौदा में एक बोरिंग लाइफ जी रहे थे। इसलिए जब वो मुंबई आए तो तीन महीनों के लिए उसी दुनिया में खो गए। इस दौरान उन्हें बहुत शोज ऑफर हुए, बट वो कोई ऐसा रोल करना चाहते थे जो उन्हें सेटिस्फाइंग लगे और किसी भी मल्टी स्टारर शो का वो पार्ट नहीं बनना चाहते थे। फिर उन्हें Saarti शो का पार्ट बनने का मौका मिला, जिसमें उन्होंने सूरज किरण का किरदार निभाया था। इसी दौरान उन्हें सम्राट पृथ्वीराज चौहान का लीड रोल भी ऑफर हुआ था, बट उन्होंने इसे ना कह दिया, जबकि पृथ्वीराज के प्रोडक्शन हाउस ने उनकी सारी टर्म्स एंड कंडीशंस भी एक्सेप्ट कर ली थी। तब राहुल के फैंस को लगा कि Saarti शो का पार्ट बनना उनकी बहुत बड़ी मिस्टेक रही।
बट राहिल का खुद का मानना है कि सूरज किरण के रोल ने उन्हें ग्रो करने का मौका दिया और वो फिर से बड़ौदा में नहीं रहना चाहते थे, इसलिए पृथ्वीराज चौहान उन्होंने नहीं किया। बट अपनी कुछ गलतियों को उन्होंने फिर से रिपीट ना करने का डिसाइड कर लिया। Hatim के इतने बड़े सक्सेस के बाद उन्होंने जब फिर से डाउनफॉल देखा तो उन्होंने अच्छे रोल के लिए वेट किया और दो साल बाद जब उन्हें रेशम डाक शो ऑफर हुआ तो स्क्रिप्ट पढ़ते के साथ ही उन्होंने इस रोल को हाँ बोल दिया। इस शो में उन्होंने आदित्य बलराज का रोल प्ले किया था और ये रोल उनकी लाइफ के again one of the best roles में से रहा। इस शो की स्टोरी एक फादर और सन पर बेस्ड थी। वैसे इन शोज के अलावा राहिल सोनी टीवी के ये मेरी लाइफ है में अश्मित मल्होत्रा का नेगेटिव रोल, जी टीवी पर कर्तव्य की परीक्षा में अधिराज शेरगिल का रोल भी निभा चुके हैं, जिसमें उन्होंने करण सिंह ग्रोवर को रिप्लेस किया था। इसके अलावा भी मिस्टर एंड मिसेस मिश्रा, बाबुल का आंगन छूटे ना, Gulaal जो अगेन उनके बेस्ट शोज में से एक था, मुक्ति बंधन, Madam Sir में DCP अनुभव सिंह जैसे कई फेमस शोज का हिस्सा रह चुके हैं। वैसे उन्हें संजय लीला भंसाली का शो सरस्वती चंद्र में वनराज का रोल भी ऑफर हुआ था, बट उन्हें अंशुल त्रिवेदी से रिप्लेस कर दिया गया था। पर एक्टिंग के अलावा राहिल टीवी स्क्रीन से ब्रेक लेकर अपने फैमिली बिजनेस पर भी ध्यान देते हैं। उनके फादर एक फैशन डिजाइनर है, इसलिए बैंगलोर में उनका एक डिजाइनर शोरूम भी है। करंटली वो Star Bharat के शो Dheere Dheere Se में Reena Kapoor के अपोजिट नजर आ रहे हैं और उनकी एक्टिंग को सब पसंद कर रहे हैं और एज यूजुअल उनके फैंस उनके इस रोल को लेकर पहले से ही काफी एक्साइटेड थे। राहिल की personal life की बात करें तो फिलहाल वो अनमैरिड ही है, बट पास्ट में वो कुसुम शो की फेमस एक्ट्रेस नौशीन अली सरदार के साथ रिलेशनशिप में रह चुके हैं। मीडिया को नौशीन ने इंटरव्यू में कहा था कि राहिल उनके साथ तीन साल से रिलेशनशिप में थे और अपने पेरेंट्स से शादी की बात करेंगे ये बोलते रहे, बट इन रियलिटी उन्होंने कभी अपने पेरेंट्स तक नौशीन का नाम तक नहीं पहुंचने दिया और नौशीन को बीच में लटकाए रखा। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो वो दोनों ही जाने, बट इससे पहले भी दोनों एक दो रिलेशनशिप्स में और रह चुके थे। नौशीन का कहना है कि राहिल के लिए उनके मन में कोई हार्श फीलिंग नहीं है और वो उनकी रिस्पेक्ट करती है। आपका क्या ओपिनियन है राहिल पर लगे इस ब्लेम के बारे में कमेंट जरूर करें। साथ ही अपनी नेक्स्ट सेलिब्रिटी रिक्वेस्ट भी मुझसे शेयर करें। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.